नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Neel में। Syllogism के दो पार्ट अपन पढ़ चुके थे। पार्ट वन जिसमें पढ़ा था अपन ने कि सभी कथन क्या हो, सकारात्मक हो। पार्ट टू जो पढ़ा था अपन ने, सेकेंड पार्ट में अपन ने पढ़ा था दोस्तों सकारात्मक के साथ में आपके साथ क्या होंगे, नकारात्मक कथन भी होंगे, या वाली कंडीशन सब कुछ पढ़ चुके थे। आज तीसरा और अंतिम पार्ट बाकी है, लास्ट वीडियो है इसका, जिसमें पढ़ेंगे अपन कि संभावना वाले क्वेश्चन कब सही होंगे, कि संभावना किस टाइप से और, और क्या तरीके हैं जिसमें संभावना सही हो सकती है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी से। कुछ मैं आपको बेसिक चीज, चीजें बता देता हूं इसके अंदर जो क्या है वो देख लेते हैं दोस्तों। यहां पर है दोस्तों कि कथनों के संभावित निष्कर्ष की जांच करना। जैसे सभी एस पी हैं तो अपन क्या बनाते हैं कि ये एस हैं और सारे एस को मैंने क्या बना दिया, पी है। फिर बोला है कुछ पी आर हैं तो कुछ पी को मैंने क्या बनाया, आर। इस टाइप से अपन फिगर बनाना सीख चुके थे पिछले वीडियो में। अब देखो इसने अगर ऐसा बोला है कुछ एस पी है कुछ पी आर है तो इसके निष्कर्ष में क्या निकाल सकता हूं मैं, आपके पास सामने निष्कर्ष लिखता हूं। नंबर एक है कुछ एस आर हो सकते हैं, कुछ एस आर हो सकते हैं। दूसरा निष्कर्ष लिख रहा हूं मैं आपके सामने, संभावित हैं कुछ आर एस नहीं है, संभावित हैं कुछ एस आर नहीं है। तीसरा मैं लिख रहा हूं दोस्तों आपके सामने, संभावित हैं, संभावित हैं कोई एस आर नहीं है। क्लियर है? ये तीन मैंने यहां पर निष्कर्ष लिख दिए। चेक करते हैं कि क्या ये सही है या नहीं। चेक करने से पहले मैं आपको बता दूं कि संभावना के लिए आपको पता है कि दो फिगर तीन फिगर बनते हैं तो दो फिगर बनाते हैं। एक बार फिर से पढ़ते हैं, सभी एस पी हैं तो ये सारे एस पी बना दिए, कुछ पी आर हैं तो ये कुछ पी को मैंने आर बना दिया। देखो पी का कुछ पार्ट are में आ रहा है लेकिन एस का भी आ रहा है तो उसमें कोई दिक्कत थोड़ी हो तो सकती है संभावना ऐसी, लेकिन इसने तो केवल पी को आर की बोला तो पी को आर में अपन ने कर लिया है। अब देखिए दोस्तों निष्कर्ष देखते हैं, कुछ एस आर हो सकते हैं। देखो इस फिगर के हिसाब से देखोगे तो एस आर में आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, तो इस फिगर के हिसाब से तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये गलत हो जाएगा। इस फिगर के हिसाब से तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। लेकिन इसमें देखो एस और आर हो रहे हैं ना ओवरलैप, तो यहां पर सही हो जाएगा। और एक में सही एक में गलत क्या पढ़ा था अपन ने पिछली बार कि संभावना होती है और संभावना क्या होती है, गलत होती है। लेकिन ये तो खुद ही बोल रहा है कि हो सकते हैं, ये खुद संभावना की बात कर रहा है, और जब ये भी संभावना की बात कर रहा है, अपन भी संभावना की बात कर रहा है, कर रहे हैं, तो ये संभावना क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। क्लियर है? दूसरा देखो संभावित है, ये पहले ही बोल दिया कि संभावना है, कुछ एस आर नहीं है। देखो कुछ एस आर नहीं है, इसके हिसाब से भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही है।
देखो ये एस तो आर है, लेकिन कुछ एस जो बचे हुए हैं, ये एस, ये जो बचा हुआ एस है, ये आर नहीं हो सकते, तो ये भी क्या है, संभावना है। तो ऐसी इसने संभावना दे दी है। तो ऐसी जब इसने संभावना दे दी है तो इसकी संभावना अपनी संभावना क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। फिर बोला है संभावित है, फिर से संभावना, कोई एस आर नहीं है, ये रहा एस, ये रहा आर. इसने बोला है कि संभावित है, कोई एस आर नहीं है। देखो संभावना है कि इसमें नहीं है, इसमें तो नहीं है और इसमें भी एस आर है, मतलब एक में है एक में नहीं है, संभावना होगी और संभावना क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। दोस्तों मैंने थोड़ा सा समझा दिया है आपको, आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि आप दो वीडियो पहले ही पढ़ चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा और जो बाकी है इसका वो क्वेश्चन के साथ में अपन समझते चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी से। क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास, इसको मिटा देते हैं पहले, ठीक है। चलिए, सभी इमारतें मकान हैं, मैंने बना दिया ये इमारतें। इसने बोला है कि सारी इमारतें क्या हैं, मकान हैं, तो सारी इमारतें मैंने मकान बना दी। कोई मकान अपार्टमेंट नहीं है, तो ये बनाया मैंने अपार्टमेंट नहीं है। देखो इसने बोला है कि कोई भी मकान जो है अपार्टमेंट नहीं है, तो ये मकान ये अपार्टमेंट नहीं है, नहीं है, मकान के अंदर इमारतें हैं, तो ये भी क्या हो जाएगी दोस्तों, नहीं है हो जाएगी। आगे बोला है सभी अपार्टमेंट फ्लैट हैं, तो ये सारे जो अपार्टमेंट हैं ये दोस्तों किस में आ जाएंगे, फ्लैट में आ जाएंगे। क्लियर है? तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं इसमें निष्कर्ष। निष्कर्ष है कोई फ्लैट मकान नहीं है। चलिए कलर चेंज कर देते हैं। यहां पर बोल रहा है कोई फ्लैट मकान नहीं है। ये रहे दोस्तों फ्लैट, ये रहे फ्लैट और ये रहे मकान। तो कोई भी फ्लैट मकान नहीं है, ऐसा तो हो नहीं सकता क्योंकि क्रॉस यहां लगा है लेकिन यहां पर तो नहीं लगा है, तो कुछ तो यहां पर ओवरलैप कर सकते हैं इस टाइप से, मैंने आपको बताया है। तो ये क्या हो जाएगी दोस्तों, संभावना हो जाएगी। ठीक है, क्या हो जाएगी दोस्तों, संभावना हो जाएगी। और संभावना क्या होती है, गलत होती है। संभावना क्या होती है, गलत होती है। कोई इमारत अपार्टमेंट नहीं है। देखो कोई भी इमारत अपार्टमेंट नहीं है, इमारत पे भी क्रॉस है, अपार्टमेंट में भी क्रॉस है, दोनों पे अगर क्रॉस है और ये भी बोल रहा है नहीं है, अपन भी बोल रहे हैं नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मतलब इसका क्या हुआ कि आपका जो आंसर है केवल टू, वो क्या होगा, सही होगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है सभी इमारतें मकान हैं। क्या बोला इसने, सभी इमारतें मकान हैं। तो ये बना दी अपन ने इमारतें, इमारतें, और सभी इमारतें क्या हो जाएगी, मकान है। देखो कथन पिछले क्वेश्चन के ही हैं, इसके अंदर ही निष्कर्ष चेंज होंगे। कोई मकान अपार्टमेंट नहीं है, ये मकान, ये अपार्टमेंट, ये बोल रहा है कि कोई भी मकान जो है वो अपार्टमेंट नहीं है, तो ये मकान और ये अपार्टमेंट नहीं है, तो ये इस टाइप से तीनों पे क्रॉस लगा दिया, इसमें कोई समस्या की बात है ही नहीं। फिर देखते हैं दोस्तों इसने क्या बोला है कि सभी अपार्टमेंट फ्लैट हैं, तो ये सारे अपार्टमेंट अपन ने क्या बना दिए दोस्तों, फ्लैट बना दिए। ठीक है, निष्कर्ष देखते हैं, सभी इमारतों के फ्लैट होने की क्या है, संभावना है। ये ऑलरेडी क्या बोल रहा है कि सभी इमारतों के फ्लैट होने की संभावना है। देखो सारी इमारतें तो फ्लैट हो नहीं सकती, क्योंकि यहां पर क्रॉस है तो फ्लैट का ये जो नीचे अपार्टमेंट के नीचे दबा हुआ हिस्सा है ये भी तो क्रॉस होगा, ये भी तो क्रॉस होगा। तो सारी सभी इमारतें तो फ्लैट होने की संभावना है, ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि सभी इमारतें तो फ्लैट हो नहीं सकती। या फिर इसको एक तरीके से और चेक करिए, इसको एक तरीके से और चेक करिए। देखो इमारतें जो हैं ये तो यहां पर फ्लैट के अंदर आ सकती हैं, इमारतें जो हैं वो फ्लैट के अंदर आ सकती है। इस फिगर को आप इस टाइप से बना सकते हैं कि ये इमारतें हो गई, ये मकान हो गई, तो ये क्या है, संभावना बन सकती है दूसरी कंडीशन में। और संभावना अगर बन सकती है दोस्तों तो ये संभावना क्या है, अपनी भी संभावना और उसकी भी संभावना क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। फिर बोला है सभी अपार्टमेंट के इमारतें होने की संभावना है, तो सारे अपार्टमेंट के इमारतें होने की संभावना जीरो प्रतिशत है, क्योंकि दोनों पर क्या है, क्रॉस है, दोनों एक दूसरे के कभी साथ हो ही नहीं सकते। और अपन बोल रहे हैं नहीं हो सकते, ये बोल रहा है कुछ तो संभावना है, अपन जब नहीं बोल रहे हैं तो संभावना कहां से होगी, नहीं होगी, तो इसको क्या कर देंगे अपन, गलत कर देंगे, और आपका जो आंसर होगा वो केवल एक हो जाएगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कुछ महासागर सागर हैं, तो ये बनाए दोस्तों मैंने महासागर, लेकिन कुछ महासागर ये बोल रहा है क्या बनाने हैं, सागर बनाने हैं, तो ये सागर बना दिए। सभी महासागर नदियां हैं दोस्तों, तो ये सारे महासागर मैंने क्या बना दी दोस्तों, नदियां बना दी। फिर बोलते हैं ये कि कोई नदी नहर नहीं है, कोई नदी क्या नहीं है, नहर नहीं है, नहीं है तो क्रॉस लगाना पड़ेगा, तो नदियों पर क्रॉस आएगा, नहर पर क्रॉस आएगा और सागर पर भी क्रॉस आएगा और महासागर का इस हिस्से पर भी क्रॉस आ जाएगा, क्योंकि सब नदियों के अंदर हैं, जो पार्ट नदियों के अंदर है उन सब पर क्या आ जाएगा, क्रॉस आ जाएगा। चलिए सोल्व करते हैं इसको। सभी नदियां महासागर नहीं हो सकती, क्या बोला है इसने कि सारी नदियां महासागर नहीं हो सकती, तो ये जो सारी नदियां हैं ये महासागर नहीं हो सकती, क्योंकि यहां पर देखो इसने जब बोला है, यहां पर एक बार फिर से अच्छे समझिए, तो ये नहीं हो सकती। कुछ नदी यह है, सभी नहरों के महासागर होने की संभावना है, सभी नहरों के महासागर होने की संभावना है, तो ये सभी नहर और ये महासागर होने की संभावना, तो सभी की तो संभावना हो नहीं सकती क्योंकि ये वाला पार्ट तो क्या है, क्रॉस में आ रहा है। तो इस हिसाब से देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर सभी नदियां महासागर नहीं हो सकती, तो सभी नदियां महासागर क्या हो सकती है, देखो सभी नदियां महासागर हो सकती है इसके अंदर आए, तो ये इस हिसाब से सही हो जाएगा। लेकिन मुझे लग रहा है कि कुछ गड़बड़ करी है अपन ने, यहाँ बोला है कुछ महासागर सागर हैं, तो ये कुछ महासागर सागर हो जाएंगे। फिर बोला है कि सभी महासागर नदियां हैं, ओके यहाँ पर ये अपन ने गलत कर दिया। एक बार फिर से इसको समझिए दोस्तों, क्या गलत बनाया था फिगर, पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत हो गई होगी, माफ़ कीजिएगा। फिर से बना देते हैं इसको, समझिए एक बार फिर से। कुछ महासागर, इसको भी लाइनें हटा देते हैं। बोला है इसने कि कुछ महासागर सागर हैं, तो ये महासागर और ये क्या हो जाएंगे, सागर। कुछ बोला है तो कुछ पार्ट बना दिया। सभी महासागर नदियां हैं, तो दोस्तों सारे जो महासागर हैं ये क्या हो जाएगी, नदियां हो जाएगी। आप इसको इस टाइप से भी बना सकते थे कि ये महासागर हो गया, ये सागर हो गया, और सभी महासागर नदियां हैं तो ये सभी महासागर नदियां हो जाएगी। इस टाइप से भी बन सकता था। आप चाहो तो थे ये गोले को, सागर को कुछ बाहर निकाल सकते थे। कोई नदी नहर नहीं है, तो ये नहर नहीं है, नहीं है के लिए आपको पता है कि अपन कलर चेंज कर देते हैं, तो ये नहीं है और ये नदी जो है नहर नहीं है, तो ये नदियां जो है नहर नहीं है, इनके अंदर का पार्ट है, तो ये सारे पार्ट क्या हो जाएंगे, क्रॉस हो जाएंगे। सभी नदियां महासागर नहीं हो सकती, इसने बोला है। तो दोस्तों सारी जो नदियां हैं ये महासागर नहीं हो सकती, तो सारी नदियां महासागर तो नहीं हो सकती, क्योंकि जब आप बाहर से अंदर जाते हो तो कुछ सही होता है। यहाँ पर बोल रहा है कि सभी नदियां महासागर नहीं हो सकती, लेकिन कुछ तो हो सकती है क्योंकि बाहर से आप अंदर जा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। सभी नहरों के महासागर होने की संभावना है, तो ये जो सारी नहर हैं और ये महासागर हैं, जब यहाँ पर सभी पर क्रॉस हैं तो यहाँ पर भी क्रॉस हैं, दोनों पर जब क्रॉस हैं दोस्तों तो नहीं है, अपने हिसाब से नहीं है और इसके हिसाब से है कि सभी नहर, सभी नहरों के महासागर होने की संभावना है। जब ये संभावना दे रहा है और अपन साफ साफ मना कर रहे हैं कि नहीं हो सकता, तो कैसे सही हो सकता है, ये गलत हो जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो। क्लियर है? इसी क्वेश्चन में और संभावनाएं चेक कर लेते हैं। जैसे यहां पर बोला है कि कुछ महासागर सागर हैं, तो फिर से बना दिया, कुछ ये महासागर हैं, ये क्या हो जाएंगे, सागर हो जाएंगे। फिर बोला है सभी महासागर नदियां हैं, तो दोस्तों ये सारे महासागर अपन ने किसमें बना दिए, नदियों के अंदर बना दिए। आगे बोला है कोई नदी नहर नहीं है, तो ये दोस्तों नहर नहीं है मतलब क्रॉस, नदी नहीं है तो क्रॉस, क्रॉस और सभी पर क्रॉस कर देंगे। ये अपन पिछले क्वेश्चन में अपन बना चुके हैं, वही फिगर है। अब इसको सोल्व करते हैं। कोई महासागर नहर नहीं है, कोई महासागर नहर नहीं है, तो महासागर क्रॉस नहर क्रॉस दोनों पर क्रॉस मतलब नहीं है, और ये भी बोल रहा है नहीं है मतलब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
कम से कम कुछ सागर नदियां हैं। क्या बोला है इसने? कम से कम कुछ सागर नदियां हैं। देखो कुछ सागर नदियां हैं तो सागर तो नदियों के अंदर है ही सही, तो ये कम से कम, ये तो बोल रहे हैं कम से कम कुछ तो है ही सही, सारे भी हो सकते हैं लेकिन कुछ तो है ही सही, तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा एक और दो दोनों। इजी सा क्वेश्चन था। ऐसे ही एक क्वेश्चन और देखते हैं दोस्तों। कुछ कागज बोर्ड हैं, कुछ कागज बोर्ड हैं, तो मैंने दोस्तों ये कागज बनाए और कागज का कुछ पार्ट मैंने क्या बना दिया दोस्तों, बोर्ड बना दिया। फिर बोलता है कोई बोर्ड कार्ड नहीं है, तो ये कोई बोर्ड कार्ड नहीं है, नहीं है के लिए क्रॉस लगाना पड़ेगा और यहाँ पर बोर्ड कार्ड नहीं है और ये वाला पार्ट भी क्या हो जाएगा, क्रॉस। ये आप पढ़ चुके हैं तो समझ में आ रहा है आपको। कुछ कार्ड कागज नहीं है, आगे इसने जो निष्कर्ष दिए हैं वो है दोस्तों कुछ कार्ड कागज नहीं है। तो देखो ये रहे कार्ड और ये रहे कागज। देखो कुछ पार्ट क्रॉस आ रहा है, मतलब अपन भी बोल रहे हैं हाँ कुछ पार्ट तो क्रॉस है मतलब नहीं हो सकता, और ये भी बोल रहा है नहीं हो सकता है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि पहले वाले निष्कर्ष में देखोगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, आ, कुछ कार्ड कागज नहीं है तो ये सही हो जाएगा, कुछ कागज कार्ड है तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। लेकिन दोनों दोस्तों दोनों में क्रॉस आएगा, क्यों? क्योंकि कुछ कार्ड कागज नहीं है। इस फिगर के हिसाब से देखो तो ये रहा कार्ड और ये रहा कागज, कुछ तो है कागज नहीं है, लेकिन कुछ तो हो सकते हैं, बचे हुए कुछ तो हो सकते हैं, मतलब ये क्या हो जाएगी, संभावना। फिर कुछ कागज कार्ड हैं, तो ये कुछ कागज जो है कार्ड हैं क्या इस फिगर के अकॉर्डिंग तो नहीं है, लेकिन दूसरा फिगर बनाओगे तो हो सकते हैं, मतलब ये भी क्या है, संभावना है। और संभावना क्या होती है दोस्तों, गलत होती है। लेकिन ऑप्शन चेक करते हैं, यहाँ पर या वाली कंडीशन दे रखी है और या वाली कंडीशन के लिए कुछ के साथ हैं और कुछ के साथ, सॉरी कुछ के साथ नहीं और कुछ के साथ हैं। अगर संभावना होती है तो कोई के अलावा कुछ के साथ भी अगर नहीं हो तो भी क्या हो जाता है, या वाली कंडीशन हो जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुछ कागज बोर्ड हैं, वही वाला क्वेश्चन है, ये कागज है, कुछ कागज को मैंने बोर्ड बना दिया। फिर ये बोलता है कोई बोर्ड कार्ड नहीं है, तो ये कोई बोर्ड कार्ड नहीं है, नहीं है के लिए मुझे क्रॉस लगाना पड़ेगा और जो कि मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। ये मैंने क्रॉस लगा दिया, ये बोर्ड पर भी क्रॉस लगा दिया, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, क्रॉस आ जाएगा। अब दोस्तों इसको समझिएगा, यहां पर यह बोल रहा है निष्कर्ष में कि सभी कार्डों का कागज होना एक संभावना है। क्या बोल रहा है? सभी कार्डों का कागज होना एक संभावना है। हाँ भाई, सभी कार्डों का कागज होना एक संभावना है, वैसे तो नहीं है इस फिगर के अकॉर्डिंग, लेकिन संभावना तो बन सकती है। तो क्या हो जाएगा, एक में क्रॉस एक में सही, मतलब क्या हो जाता है संभावना। अपन भी बोल रहे हैं संभावना, वो भी बोलता है संभावना, तो संभावना क्या है, संभावना संभावना सही हो जाएगी। सभी बोर्डों का कागज होना एक संभावना है। तो दोस्तों सारे बोर्डों का कागज होना भी क्या है, एक संभावना है। संभावना तो हो सकती है, मतलब ये क्या हो जाएगा, संभावना हो जाएगी, और संभावना क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। तो यहां पर जो आपका आंसर होगा वो एक और दो होगा।
वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि संभावना इस टाइप के क्वेश्चन जो आज के वीडियो में पढ़े हैं, यह बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं संभावना वाले। फिर भी इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में Teligram channel का लिंक दिया है, वहां से आपको मिल जाएगी और भी स्टडी मटेरियल आपको वहां पर मिल जाएंगे। कोई भी डाउट है तो आप Instagram I'd पर मुझे संपर्क करके पूछ सकते हैं, यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन दबा दीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों फिर से हाजिर होंगे एक नए रीजनिंग के टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।